Stocks के अंदर कुछ पैसे इन्वेस्ट कर रखे हैं, क्या उनको निकाल के Small cap funds के अंदर इन्वेस्ट कर दे? रिसेंट जो देखा है मैंने, काफ़ी बढ़िया रिटर्न मिला है Small cap funds के अंदर। देखो, यहाँ पे थोड़ी सी समझने की कोशिश करना, मैं यहाँ पे कुछ बेचने नहीं आया हूँ, इसलिए मैं नहीं कुछ कह रहा हूँ। ये समझो, मैं आपको कोई लिंक नहीं दे रहा हूँ और ना कुछ सेल कर रहा हूँ कि आओ मेरे लिंक से जाके ये खरीद लो, कुछ बेचना नहीं है। जो मेरे ओपिनियन होंगे स्ट्रेट फॉरवर्ड होंगे एंड मेरे एक्सपीरियंस प्लस जो समझदारी है जो मैं कर रहा हूँ उसके बेसिस पे बेस्ड होंगे। देखो, जब आती है डायरेक्ट स्टॉक की बात, no doubt small cap investing अगर कोई करे डायरेक्ट stocks के अंदर, मतलब सिर्फ करने से नहीं होता, अच्छे से करे समझ के, तो सबसे ज़्यादा रिटर्न वहाँ से बनाया जा सकता है। हो सकता है वो हर साल पैसे दुगने कर ले, हो सकता है कर ले, ऐसी पॉसिबिलिटी है, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता है क्योंकि कोई भी Small cap स्टॉक पिक करेगा, दस पिक करेगा, उसमें से पाँच या चार स्टॉक तो जाएंगे ही जाएंगे। फिफ्टी परसेंट ही एक्यूरेसी Small cap इन्वेस्टर्स की होती है। तो अगर आप इतने काबिल हो कि Small cap जेम्स ढूंढ सकते हो खुद से, तो जाओ डायरेक्टली स्टॉक मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करो, सबसे बढ़िया है वो। मिड कैप जेम्स ढूंढ सकते हो और बढ़िया है, इन्वेस्ट करो, कमाओ पैसे, काफ़ी कमा सकते हो। अब बात आती है अगर आप लार्ज कैप इन्वेस्टिंग करते हो, आप निफ्टी फिफ्टी के stocks के अंदर जाके इन्वेस्ट करते हो, ठीक है, तो अगर हम ग्रोथ के मामले में यहाँ से बात करें, प्योरली मैं ग्रोथ की बात कर रहा हूँ, आपके पास पैसा है जो कि आपको दस साल, पंद्रह साल, बीस साल के लिए इन्वेस्ट करना है और आप निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक में जाके इन्वेस्ट कर रहे हो, उससे मुझे लगता है क्योंकि निफ्टी फिफ्टी के stocks के जो रिटर्न होते हैं वो वेरी करते हैं टेन परसेंट से लेकर ट्वेंटी परसेंट तक, जिसमें मेजॉरिटी में जो stocks होते हैं उनका रिटर्न फिफ्टीन परसेंट से नीचे होता है। कुछ ही stocks होते हैं जो कि पंद्रह बीस के बीच में रहते हैं, नहीं तो ज़्यादातर stocks का रिटर्न पंद्रह से नीचे होता है। तभी तो आप देखोगे ओवरऑल रिटर्न बारह परसेंट के आसपास निकल के आता है उसका। तभी ना जब उसके अंदर के stocks का एवरेज रिटर्न बारह परसेंट रहता है तभी तो इंडेक्स का रिटर्न बारह परसेंट रहेगा। तो अगर आप निफ्टी फिफ्टी के stocks के अंदर एकदम जाइंट stocks के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हो तो उससे अच्छा है थोड़ा सा आप पैसा दो mutual funds को, थोड़ा एक्सपेंस रेशियो दो mutual funds को, लेकिन Small cap funds के अंदर इन्वेस्ट कर लो, जो मुझे सही लगता है, क्योंकि Small cap funds के अंदर में ग्रोथ ज़्यादा मिल सकती है। मेरी एक्सपेक्टेशन हमेशा रहती है कि अगर मैं Small cap fund के अंदर इन्वेस्ट कर रहा हूँ तो मुझे पंद्रह से अठारह परसेंट के बीच में रिटर्न मिल जाएगा। क्लियर है, मेरी एक्सपेक्टेशन ये रहती है। लेकिन अगर मैं निफ्टी फिफ्टी के stocks के अंदर चुन के इन्वेस्ट करूं तो वहाँ पे चार पांच मुझे stocks मिलेंगे जो कि पंद्रह से अठारह के बीच में रिटर्न दे सकते हैं अगले चार पाँच आठ सालों के लिए, लेकिन ज़्यादातर stocks वहाँ पे ऐसे ही रहते हैं जो पंद्रह परसेंट से नीचे रिटर्न देंगे।
ठीक है, क्योंकि वो इतने जाइंट हो चुके हैं कि उनमें उतनी ग्रोथ पॉसिबल है नहीं। तो ये चीज़ है, अगर मुझे investment करना हो तो मैं जाइंट stocks के अंदर इन्वेस्ट करने से बेहतर Small cap funds के अंदर investment करना चाहूँगा। लेकिन अगर मेरे पास इतनी समझदारी है कि मैं खुद से small cap stocks चुन के इन्वेस्ट कर सकता हूँ तो हमेशा ही प्रायोरिटी वही रहेगी। लेकिन मुझे पता है कि मेरे जो व्यूअर्स हैं, आप लोगों का कोई जॉब है, बिजनेस है, कुछ भी है, तो वहाँ पे आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप उतना रिसर्च एनालिसिस में दो, क्योंकि small कैप्स के रिसर्च में काफ़ी टाइम जाता है, काफ़ी चीज़ देखना समझना, और फिर उसके ऊपर रिस्क भी बहुत ज़्यादा रहता है। Small cap mutual fund में ना के बराबर रिस्क होता है, लेकिन डायरेक्टली आप small cap fund stock में इन्वेस्ट करते हो तो बहुत रिस्क होता है। हंड्रेड परसेंट कैपिटल लॉस का रिस्क होता है, एकदम पैसा खत्म, जीरो खत्म, वैसा रिस्क होता है। तो इन सारी चीज़ों के कारण थोड़ा small cap नॉर्मल लोगों के लिए, नॉर्मल जो इन्वेस्टर है उनके लिए small cap mutual funds ही ज़्यादा बेहतर है। लेकिन आप एकदम पढ़ना घुसना समझना चाहते हो, go do direct stock investing.